Hello everyone, welcome to Education Rise. आज हम पढ़ेंगे हरिवंश राय बच्चन साहब की कविता आत्म परिचय का तीसरा पद। इसकी हम सप्रसंग व्याख्या करेंगे और उसके बाद में हम इसके प्रश्न उत्तर देखेंगे। इस पद से जितने भी प्रश्न उत्तर बनते हैं वो सारे हम इसमें लेंगे। तो आइए करते हैं शुरू। और सबसे पहले हम पढ़ पढ़ पद पढ़ लेते हैं। लिखा है यहाँ पर कवि ने, मैं यौवन का उन्माद लिए फिरता हूँ, उन्मादों में अवसाद लिए फिरता हूँ, जो मुझको बाहर हंसा रुलाती भीतर, मैं हाय किसी की याद लिए फिरता हूँ। आगे कहते हैं, कर यत्न मिटे सब सत्य किसी ने जाना, नादान वही है हाय जहां पर दाना। फिर मूड न क्या जग जो इस पर भी सीखे, मैं सीख रहा हूँ, मैं सीख रहा हूँ, सीखा ज्ञान भुलाना। तो इस सबसे पहले हम इसके शब्दार्थ देख लेते हैं। यहाँ पर यौवन का मतलब है जवानी और अवसाद का मतलब है उदासी या फिर खेद, नादान का मतलब है नासमझ या फिर अनाड़ी और मूड का मतलब है मूर्ख। आगे है उन्माद। उन्माद का अर्थ होता है पागलपन, यत्न का मतलब होता है प्रयास और दाना यानी चतुर ज्ञानी और जग का मतलब होता है संसार। आइए अब हम देखते हैं इसका सप्रसंग, इसकी व्याख्या। तो सबसे पहले आपको लिखना है प्रसंग, हम लिखेंगे, हम संदर्भ लिखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर संदर्भ है ना, ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है, यहाँ पर संदर्भ, उसके बाद प्रसंग और फिर हम लिखते हैं व्याख्या। तो संदर्भ में हम लिखेंगे कि प्रस्तुत काव्यांश हमारे पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता आत्मपरिचय से उद्धृत है और इसके रचयिता हरिवंश राय बच्चन साहब हैं। नेक्स्ट हम लिखेंगे प्रसंग। इस पद में कवि संसार के व्यवहार और उस पर अपनी भावनाएं प्रकट कर रहा है। संसार का व्यवहार कैसा है कवि के प्रति या आपस में, और उस पर कवि के भाव क्या है, कवि इस पद के माध्यम से अपने इन भावों को प्रकट कर रहा है। क्या कहता है कवि? कवि कहता है कि उसके मन पर जवानी का पागलपन सवार है। कवि यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि मैं यौवन का उन्माद लिए फिरता हूँ। यौवन यानी युवावस्था, उन्माद यानी पागलपन। तो मैं युवावस्था का पागलपन जो है लिए हुए फिर रहा हूँ और उन्मादों में अवसाद लिए फिरता हूँ। ये जो पागलपन है उसमें अवसाद है, उसमें दुख है। किस बात का दुख है? वो कहता है कि वह अपनी मस्ती में घूमता रहता है, इस दीवानेपन के कारण उसे अनेक दुख भी मिले हैं। ये जो दीवानापन है उसका, ये जो उसका पागलपन है, इसके कारण अनेक अवसाद, अनेक दुख भी कवि को मिले हैं। वह इन दुखों को उठाए हुए घूमता रहता है, फिरता रहता है। कवि को जब किसी प्रिय की याद आ जाती है तो उसे बाहर से हंसा जाती है, परंतु उसका मन रो देता है। अर्थात याद आने पर कवि मन व्याकुल हो जाता है। कवि कहता है कि हाय, मुझको बाहर रुला, मुझको बाहर हंसा रुलाती भीतर मैं हाय किसी की याद लिए फिरता हूँ। तो इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब कवि को अपने किसी प्रिय की याद आती है तो बाहर से तो वह हंसता है, है ना, लेकिन मन रो देता है, अर्थात याद आने पर कवि मन व्याकुल हो जाता है। फिर कवि आगे यहाँ पर लिखता है कि इस संसार में लोगों ने जीवन सत्य को जानने की कोशिश की, परंतु कोई भी सत्य जान नहीं पाया। इस कारण हर व्यक्ति नादान नादानी करता दिखाई देता है। कवि कहता है कि कर यत्न मिटे सब सत्य किसी ने जाना, मतलब सब लोगों ने सत्य को जानने का प्रयास किया इस जगत में, लेकिन फिर भी सत्य को कोई जान नहीं पाया। नादान वही हाय जहां पर दाना। तो इस संसार में कुछ ज्ञानी लोग भी रहते हैं जो अपने आप को दुनियादारी की कुछ बातें सीख लेने पर ज्ञानी मान लेते हैं। उसी संसार में नादान लोग भी रहते हैं। दोनों प्रकार के लोगों ने सत्य जानने का प्रयत्न किया, नादान लोगों ने भी और साथ ही साथ ज्ञानी लोगों ने भी, लेकिन आज तक कोई भी उस सत्य को जान नहीं पाया। फिर मूढ़ न क्या जग, तो फिर क्या इस जग को हम मूर्ख नहीं कहेंगे जो इस पर भी सीखे। मैं सीख रहा हूँ सीखा ज्ञान भुलाना। तो यहाँ पर आगे कवि कहते हैं कि परंतु कोई भी सत्य को जान नहीं पाया, इस कारण हर व्यक्ति नादानी करता दिखाई देता है। ये मूर्ख भी वही होते हैं जहाँ समझदार और चतुर होते हैं, मतलब इस दुनिया में दोनों प्रकार के लोग होते हैं। हर व्यक्ति वैभव, समृद्धि, भोग सामग्री की तरफ भाग रहा है। हर व्यक्ति अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए भाग रहा है। वे इतना सत्य भी नहीं सीख सके। कवि कहता है कि मैं अब सीखे हुए ज्ञान को भूलकर नई बातें सीख रहा हूँ, अर्थात सांसारिक ज्ञान की बातों को भूलकर मैं अपने मन के कहे अनुसार सीख चलना सीख रहा हूँ। और अब हम यहाँ पर विशेष में लिखेंगे कि पहली चार पंक्तियों में कवि ने आत्माभिव्यक्ति की है और अंतिम चार पंक्तियों में कवि ने सांसारिक जीवन के विषय में बताया है। उन्मादों में अवसाद में विरोधाभास अलंकार है। एक तरफ तो उन्माद और पागलपन और दूसरी तरफ अवसाद यानी दुख, तो ये विरोधाभास अलंकार है। लिए फिरता हूं कि आवृत्ति से गेयता का गुण उत्पन्न हुआ है। कर यत्न मिटे सब सत्य किसी ने जाना, पंक्ति में अनुप्रास अलंकार है। नादान वही है हाय जहां पर दाना में सूक्ति जैसा भाव है और खड़ी बोली जो है वो इसमें है। अब हम करेंगे इसके प्रश्न उत्तर। इस पद में जो भी प्रश्न बनते हैं वो देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, यौवन का उन्माद से क्या तात्पर्य है? यहाँ पर यौवन के उन्माद का अर्थ क्या है? तो कवि प्रेम का दीवाना है, जैसा कि पहले भी कवि ने पिछले पदों में कहा है। उस पर प्रेम का नशा छाया हुआ है। ये जो युवावस्था है, उस युवावस्था में जो उस पर नशा छाया हुआ है, उसकी वजह से वो है कवि जो है इस प्रकार लिख रहा है। परंतु उसकी प्रिया उसके पास नहीं है, अतः वह निराश है, इसलिए उसे दुख हो रहा है। दूसरा प्रश्न है, कवि की मन स्थिति कैसी है? उसके मन की स्थिति बतानी है। तो कवि संसार के समक्ष हंसता हुआ दिखाई देता है, परंतु अंदर से वह रो रहा है, क्योंकि उसे अपनी प्रिया की याद आ जाती है। नेक्स्ट है नादान। नादान वही है जहां पर दाना। तो नादान कौन है और क्यों है? सांसारिक कवि यहाँ पर कह रहा है कि जो सांसारिक मोह माया में पड़े हुए लोग हैं, वो इन लोगों को कवि ने नादान कहा है, क्योंकि सच्चे ज्ञान के अभाव में वह सत्य का साक्षात्कार नहीं कर सकते। आगे कवि कह, दूसरा प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है कि संसार के बारे में कवि क्या कह रहा है? तो कवि संसार के बारे में कहता है कि यहाँ पर लोग जीवन सत्य जानने के लिए प्रयास करते हैं, परंतु वे कभी सफल नहीं हुए। जीवन का सच यानी सत्य जो है वो आज तक कोई जान नहीं पाया है, सच्चा ज्ञान आज तक कोई प्राप्त नहीं कर पाया है। और अगला क्वेश्चन है, कवि सीखे हुए ज्ञान को क्यों भुला रहा है? कवि संसार से सीखे हुए ज्ञान को भुला रहा है क्योंकि उससे जीवन सत्य की प्राप्ति नहीं होती। जो सांसारिक ज्ञान कवि ने प्राप्त किया है उससे सच्चा ज्ञान प्राप्त नहीं होता, जिससे वह अपने मन के कहे अनुसार चल सके। और क्योंकि कवि अपने मन के अनुसार चल, मन के कहे अनुसार चलना चाहता है, वो उससे इस, इस ज्ञान से संभव नहीं है, इसलिए वो इस ज्ञान को भुला करके नया ज्ञान सीखना चाहता है। और इसी के साथ हमारे ये क्वेश्चन और ये पद हुआ पूरा। नेक्स्ट जो पद है वो हम अगले वीडियो में लेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही साथ अपने मित्रों के साथ इसे शेयर करें। और अगर आप इसकी PDF चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर हमारे सारे वीडियोज़ की PDF आपको मिल जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देख।